दोस्तों हमारे चंद्रियान 2 ने बहुती बड़े बड़े कारणामे करके दिखा दिये हैं बहुती बड़ी बड़ी खोजे चंद्रमा पर हमारा चंद्रियान 2 कर रहा है सबसे महान खोजे जहां तक अभी दगा नासा, जैक्सा और अनेक परकार की स्पेस एजेंसी नहीं पहुँच पाई हैं वहां पर हमारा चंद्रियान 2 लैंड हुआ था और उसी लैंडिंग के चलते क्रैस होने की खबर भी आई थी लेकिन वो क्रैस होने की खबर संपुर्ण रूप से जोटी है और हमारा चंद्रियान 2 चंद्रमा पर धेर सारी खोजे कर रहा है क्या क्या खोजे हैं किस परकार की जानकारियां चंद्रियान 2 ने एक तृत की हैं हमारा चंद्रियान 2 कहां पर है किस भालत में हैं किस परकार से काम कर रहा है कौन-कून सा डाटा और वीडियो बेजी हैं, वो सभी परकार की जानकारी, हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं, तो अगर आप ये वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और अगर आपने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल चालू कर लें ताकि जब भी नहीं और लेटेस्ट वीडियो आए तो उसकी जनकारी सबसे पहले आप ही को मिले दोस्तों आप सबी को जनकारी होगी कि 22 जुलाई 2019 को हमारा चंदरीयांट्य लांच किया गया था इश्रो के स्रीहरीकोटा से लांच होने के बाद ये 7 सितंबर 2019 को चंदरमा के सरफेस पर पहुँच गया था हमारा चंदरियान टू और जैसे ही चंदरियान टू नस्दीक पहुंचा था तो इसके क्रैस होने की खबर आई थी और इसरों ने पूरी मीडिया में बता दिया था कि हमारा चंदरियान टू फिलाल सिगनल नहीं भेज रहा है लेकिन दोस्तों अचानक ही कुछ महीने पसचाथ बड़ी बड़ी जानकारियां चंदर्मा को लेकर चंदर्मा के सरफेश को लेकर बाहर की सतय अंतरिक सतय और अनेक परकार की और बीटर्स की जानकारी भी चंदरियान टू हमारे इसरों को भेज रहा है और इसी कारण से नासा जैक्सा ने भी इसरों को बहुती बड़ी के परती ऐसी सोच के लिए नासा और जैक्सा ने मीडिया में भी मान लिया है कि हम इसरो को कमजोर समझ रहे थे लेकिन इसरो बहुत ही बड़ी स्पेस एजेंसी है और ये एक दिन नासा से आगे भी निकल सकती है अगर इसरो इसी परकार से कारिय करता है तो और नासा और जैक्सा ने इसरो को बहुत सारी बदायां भी दी है चंद्रियान 2 की काम्याबी के लिए क्योंकि चंद्रियान 2 के पास ऐसा डाटा है जो इसरो को बहुत ही बड़ी तरह की दे सकता है और अब तक वो डाटा नासा और जैसा के पास भी बिल्कुल भी नहीं है और आज तक की सबसे बड़ी स्पेस एजनसी रसिया की स्पेस एजनसी रोसकोसमोस ने भी ये मान लिया है कि इसरो का अब तक कोई भी जवाब नहीं क्योंकि चंदरियान टू इतने कम बजट में चंदर्मा पर बेजा है और चंद के उस सर्फेस पर जाकर लैंड हुआ है जहाँ पर आज तक कोई भी नहीं पहुँच पाया है कोई भी स्पेस एटल या मिसाइल वहाँ तक नहीं पहुँच पाई है तो इस कारण से रोसकोसमोस ने भी बहुत ही बड़ी बदायां दी है इसरो को जो रसिया की सबसे बड़ी स्पेस एजनसी है और हाल ही में केनेडियन स्पेस एजनसी ने भी इसरो की जमकर तारिफ की है और उनके साथ मिलकर चंदर्मा के अनेक आने वाले मिसंस में इसरो और कनेडियन एजनसी साथ में काम करने वाली हैं और इस परकार से जैक्सा और रोसकोस्मोस भी इसरो के साथ मिलकर चंदरमा के बहुत सारे मिचनों में कारिया करने वाले हैं बविशय में और अभी बात कर लेते हैं चंद्रियान 2 की खोजों की चंद्रियान 2 ने तेल के भंडारों की भी खोज की है कि पुणाने समय में यहां पर तेल के भंडार हुआ करते थे और किस परकार से पेट्रोलियम यहां पर उपलब्ध है वो भी इसरों ने बहुत ही बड़ी जानकारी मीडिया के सामने लाई है कि यहाँ पर ओइल्स की एजन्सीज यहाँ पर तेल के कुवे होने का भी इसरो ने दावा पर कट किया है कि चंदरमा की सतय के बहुत ही ज्यादा दूरी पर लगबग 5,000 मीटर की दूरी पर नीचे की और तेल के बंडार होने की बहुत ही बड़ी सं इसरो ने चंदरियान 2 के परती जताई है चंदरियान 2 ने इन कुवों के लिए अपना सिगनल भेजा और इन कुवों की तलास की है और धेर सारी गैसिज की भी चंदरियान 2 ने खोजे की है हिलियम, नियोन, मिथेन, कार्बन डायक्साइट और आरगन जैसी गैसे भी चंद अनेक परकार की ओक्सीजन की जगहे जो मानव जीवन के लिए आवशक होती हैं उनके लिए भी इसरो का चंद्रियान 2 बहुत ही जमकर तलास कर रहा है और इसरो के चंद्रियान 2 को ऐसी भी जगहे मिली हैं जहां पर ओक्सीजन बहुत ही ज्यादा अक्षेतर में होने का दाव पर नीचे की और चंदर्मा की सतय से लगबग 1000 मीटर नीचे हडपा और मोहंचो दड़ो जैसी सब बैताएं भी यहां पर मिलने की बहुती बड़ी संभावना है चंद्रियान 2 का सिगनल जैसे 1000 मीटर नीचे की और चंद्रमा की सतय से पहुँचा तो हडपा और मौंचोद लड़ो जैसे सब्यताएं होने की बहुती बड़ी संभावना मिली है यहां पर सहर के सहर चंद्रमा की सतय के नीचे दफन है और उनका राज क्या है वो कोई भी किसी भी परकार से कुछ नहीं जानता है तो इस परकार से चंद्रियान 2 ने हडपा और सिंदू काटी जैसी सब्यताएं चांद पर होने की बड़ी संभावना परकटकी है और अन insurance और उनकार की धातूएं भी चंद्रियान 2 को मिली है सिलिकोन आइरन मेगनीशियम huis कैलिशियम और मैगनीज जैसी दातूएं तो चंद्रियान 2 आई है नासा और जैक्सा ने भी यह मान लिए है कि यह सबी परकार की दातूएं चंद्रियान 2 को मिली हैं की सतय के नीचे ये सभी परकार की दातुएं मिलने का दावा सभी ने परकट किया है और सभी ने ये मान भी लिया है नासा भी इस परकार की सभी खोजे कर चुका है कि चंद्रमा की सतय पर कौन-कौन चंद्रियान 2 ने इसे भी बड़ा कारणामाई करके दिखा दिया है, चंद्रियान 2 ने यह भी खोज लिया है कि चंद्रमा पर टाइटेनियम, आरगन फोर्टी, गोल्ड, सीलुवर और प्लेटिनम जैसी भी दातूं चंद्रमा पर बहुत ही बड़ी मातरा में उपलध है, सो आप प्लीज आप जैहिंद का कमेट आवश्य ही कीजिएगा चंद्रियान 2 के लिए, चंद्रियान 2 हमारे लिए बड़ी बड़ी चटाने भी खोज रहा है, जैसे ही चंद्रियान 2 ने अपनी सिगनल चंद्रमा की शतय के नीचे भेजी, वैसे ही चंद्रियान 2 ने पता और चंद्रियान 2 की जो प्राचीन सब्यताएं थी उनके दुवारा यूज किये जाने वाले हतियारों का भी चंद्रियान 2 ने पता लगाया है। मातरा में प्राचीन काल में जीव थे। उनकी खुदाई तो चंद्रियान 2 नहीं कर सका लेकिन सिगनल भेज कर उनके कंकाल इतियादी का पता आवश्य ही चल गया। जिस प्रकार से डाइनसोर टीरेक्स, ट्राइनोसोरस, ओक्तोसोरस और स्पाइनोसोरस जैसे जीव भी चंद्रवान 2 ने चंद्रमा की सतय पर नीचे की ओर होने का दावा परकट किया है। और इसी परकार से एलियनस होने की खबर भी चंद्रियान 2 ने पता लगाई है कि चंद्रमा की सतय पर एलियनस आये हैं या नहीं आये हैं वो सभी परकार के डाटा एकतरित हमारा चंद्रियान 2 कर रहा है और इस रो को भेज रहा है। एलियंस को लेकर भी बहुती बड़ी बड़ी जानकारियां एक्तरित की हैं, एलियंस के होने का भी दावा है कि प्राचिन काल में एलियंस चंदर्मा की सतय पर आवश्य ही आते थे और इस परकार से चंदर्मा की सतय पर सभी परकार के जीव इसी कार्ण से मिल रहे हैं, एलिय परकार की खोजे करके जो प्राचिन काल में ऐसंभव थी चंदर्मा की सतय के नीचे इतने राजदफन हैं कि वो इंसानी सब्वैता के बिना बिल्कुल भी नहीं संभव है तो किसी ने किसी सब्वैता के कारण ही चंदर्मा की सतय के नीचे इतनी वस्तुए आई हैं जिस परक परकार से चंद्रमा की सतय पर भी इस परकार की अनेकों चीजें चंद्रमा की सतय के नीचे चंद्रियांटू को मिल रही हैं तो इस परकार से चंद्रियांटू अनेक परकार का डाटा एकत्रित कर रहा है और प्रित्वी पर हमारे इसरों को भेज रहा है और दोस्तों इसके स कोई भी डाटा hidden नहीं कर रहा है और इश्रो को सभी परकार का डाटा बेज रहा है चीन के बारे में भी पूरी जानकारी ले रहा है चंद्रियान 2 और चीन ने कहां कहां पर हथियार चिपाए हैं किस परकार से वो उनका इस्तेमाल कर रहा है सभी परकार की जानकारियां चंद बड़ो भर में चा गया है अनेक प्रकार की चीनी वेबसाइट और चीनी एपस पे बी चंद्रियान टू नजर बनाई हुए हैं और चीन की करतूतों के कारण भारत को नुक्षान कर रहे हैं उन सभी पर चंद्रियान टू नजर रखे हुए है तो चीन के किसी भी प्लान में और किसी भी गलत मनसुबे में हमारा चंदरियान 2 उसको काम्याब नहीं होने दे सकता तो इसी करनल से बारत चीन से आगे निकल रहा है और पूरा डाटा चंदरियान 2 इसरो को भेज रहा है तो हमारे चंदरियान 2 ने बहुत ही बड़े बड़े कमाल करके दिखा दिये हैं तो इस परकार से हमारा चंदरियान 2 विशव भर में चा गया है और प्रदान मंतरी मोधी जी ने भी इसरो पहुंचकर श्वेम इसरो को बदाईयां दी है और सभी परकार का डाटा किसी को भी शेयर नए करने को कहा है तो आपकी इस विशे में क्या राए है कि क्या हमें चंदरियान 2 का डाटा अन्य देशों के साथ शेयर करना चाहिए या उसको बहुत ही बड़ी कीमत पर हमें दे देना चाहिए किसी देश को इस विशे में आप अपना कमेंट आवश्य ही लिखिए भी है तो आप प्लीज इस विशे में अपना कमेंट आवश्य ही कीजिएगा और दोस्तों आप से पीस्फुली रिक्वेस्ट है चंदरियान 2 के लिए एक जैहिंद का कमेंट आवश्य ही कीजिएगा इस विडियो पर इतना ही थैंक यू सो मज़ पर वाचिंग और एक नाइस डे एंड टेक केर और प्लीज इसरो भारत और चंदरियान 2 के लिए एक जैहिंद का कमेंट आवश्य कीजिएगा दो सेकिंड का समय निकाल कर धन्यवाद जैहिंद जैभारत